सब्सक्राइब कीजिए फाइन इंवेश्मेंट चैनल को और वैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट शेयर मार्केट अपडेट्स पाने के लिए अगर आप नया डिमेंट अकाउंट ओपन करना जाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में देऊई लिंक से ओपन कर सकते हैं कंपनी का नाम है एफिल इंडिया लिम्टेड और देखे इस कंपनी से रिलेटेड एक ओफिसियल नोटेस जारी किया गया है और ये नोटेस 23 अगस 2021 यानि आज के ही दिन पब्लिश किया गया है तो इस नोटेस में दी गई जानकारी को विस्तार से समझने के लिए इस वीडियो को अंते तक जरूर देखें और आप हमारे टेलिग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा देखें यहां पर आप देख सकते हैं ओफिस्यल नोटेस है थोड़ा साम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको एक इंपोर्टेंट जानकारी दी गई है देखें यहां पर आप इसको पढ़ेंगे यहां पर आप देख सकते हैं notices hereby given that the meeting of board of directors of the company is scheduled to be held on 26th of August 2021 to consider and approval split of equity shares of the company. अदिके यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है कि यहां पर company की एक meeting arrange की गई है जो board of directors हैं उनकी एक meeting arrange की गई है जो की 26 अगस्त को meeting होगी और इस meeting में बहुत बड़े बड़े फैसले लिए जाने है देखिए यहां पर approve split of equity share यानि की जो इसका equity share है इसकी split होने की जो news है जो यहां पर प्रस्ताव रखा गया है उसको improvement यहां पर मिलेगा तो देखिए यहां पर जो एफिल इंडिया के share holders हैं उनके लिए काफी बड़ी news हो सकती है क्योंकि यहां पर split कितना होगा वो 26 तारीक को ही पता चलेगा देखिए अगर आपके पास इसके share है तो split का मतलब मैं आपको बता दू कि जो equity share होते हैं तो अगर board of director और जो तमाम process होती है उसको कड़ने के बाद जब split होता है तो किसी भी share को 2, 3, 4 या 5 जितने भागों में यहां पर approval मिलता है वहां पर divide किया जाता है माननीजे किसी share का दाम 100 रुपए है किसी company के share का दाम 100 रुपए है तो अगर इसको 1 by 2 का यहां पर split मिलता है तो यानि कि यह 50-50 रुपए के 2 share आपके पास हो जाएंगे अगर आपके पास इस company का एक share है जिसका दाम 100 रुपए है तो जब इसका splitment होगा यानि split किये जाएंगे तो 2 share आपको मिलेंगे और जिनका दाम 50-50 रुपए हो जाएगा अब देखें यहां पर यह split का जो फैसला है वो 26 तारीक को ही इसको approval मिलेगा हलांकि यह जो news आ रही है तो यह फैसला हो ही चुका है लेकिन इसको approval 26 तारीक को मिलने वाला है तो अगर आप इसके shareholder है या फिर इस share को खरीदने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपको यह ऐसा share ढूड रहे हैं जिसका splitment आपको split हो जाए ऐसा आपको लगता है तो वो यह share बन सकता है तो आपके लिए काफी बहतर opportunity हो सकती है तो देखें यह news आपके लिए है जो आपको जानना जरूरी थी अगर आप इसके shareholder हैं अगर आप इसके share में interest रखते हैं तो आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो like और share जरूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें वेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की notification आपको मिलती रहे आज की वीडियो फिलाल इतना ही धन्यवाद